हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग जो iti instructor की वैकेंसी आई हुई है उसके लिए आप लोग तैयारी करने जा रहे हैं और आज से हम लोग क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है मैं सिलेबस ऑलरेडी डिस्कस कर दिया हूं और आज की जो सेशन हम लोग का होने वाला है वो है सिलेबस के अकॉर्डिंग पहला क्वेश्चन हम लोग करेंगे विराम चिन्ह यानी कि पंक्चुएशन, अंग्रेजी साक्षरता के विराम चिन्ह यानी पंक्चुएशन से स्टार्ट करेंगे। ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पहला चैप्टर है और यहाँ से क्वेश्चन बनने का चांस रहेगा, तो इससे इंपॉर्टेंट जुड़ी सारी जानकारी हम लोग क्लास करेंगे क्लास में। और जितने भी पीडीएफ आपको होगा उसको Telegram Channel पे अवेलेबल कराया जाएगा। तो जो भी क्लास आप करेंगे यहाँ से जाकर आप लोग Telegram Channel पे, Telegram Channel से उसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। सबसे पहले पंक्चुएशन समझते हैं, इसका मतलब क्या होता है। तो पंक्चुएशन का मतलब होता है हम कोई भी लिखें या पढ़ें तो लिखते समय खास तौर पे पंक्चुएशन का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें तरह तरह के यूज होते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बता दूं कि पंक्चुएशन शब्द जो लिया गया है वो लैटिन शब्द पंक्चर से लिया गया है। किससे लिया गया है? लैटिन शब्द puncture, P U N C T U R E, puncture से लिया गया है। इस, इसका जो अर्थ होता है, इसका अर्थ होता है कि ए पॉइंट, पंक्चर का अर्थ होता है ए पॉइंट यानी कि एक बिंदु। पंक्चर का अर्थ क्या होता है? लैटिन भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ होता है ए पॉइंट, ये ध्यान रखिएगा। देखिए तो इसका हम लोग लिखित परीक्षा जब लिखित लिखते हैं कोई चीज़ तो कहाँ रुकना है, कहाँ कितनी देर रुकना है, कहाँ प्रश्न पूछा जा रहा है, इन सभी को ध्यान रखकर हम लोग लिखते हैं। जैसे कोई क्वेश्चन करेगा तो हम लोग क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, यानी कि जब हम चीज़ें लिखते हैं उसका क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं ना। और उसी तरह कोई हमें जैसे हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं वाक्य अंत होता है तो फुल स्टॉप लगा देते हैं। कोई चीज़ हमें आश्चर्य से बोला है कोई चीज़ तो उसके लास्ट में हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क लगा देते हैं। तो यही सारी चीज़ें हैं जो कि पंक्चुएशन के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो अगर डिफिनीशन की बात करें तो punctuation means the right use of putting in point of stop in writing, यानी कि राइटिंग में हम लोग पॉइंट जो है, कोई पॉइंट है, कोई क्वेश्चन मार्क है या कोई एक्सक्लेमेशन मार्क है, राइटिंग में हम लोग कहाँ रखना है आ, उसी को हम लोग सीखेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारी पीडीएफ आप लोगों को Telegram Channel पे मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप लोगों को पंक्चुएशन के अंतर्गत पढ़ना क्या है, पहला मैं यहाँ पे आप लोगों को नोट कर रहा हूँ, ये आप लोग नोट करते जाएंगे अपना, ठीक है। पहला यहाँ पे नोट करिएगा, पहला जो टॉपिक आपको पढ़ना है वो है फुल स्टॉप के बारे में। इसके बारे में डिटेल्स पढ़ेंगे, फुल स्टॉप, फुल स्टॉप, ठीक है। और इसको हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, फुल स्टॉप को एक बिंदु की तरह डिनोट करते हैं। दूसरा जो टॉपिक आप लोगों को पढ़ना है वो पढ़ना है कामा के बारे में। क्या पढ़ना है? कामा, ठीक है। कामा कैसा बना होता है तो कुछ इस प्रकार बना होता है कामा, देख लीजिए ये कामा है। तीसरा जो टॉपिक आप लोगों को पढ़ना है वो है सेमी कॉलन, ठीक है, सेमी कॉलन।
सेमी कॉलन का अगर सिंबल देखेंगे, मार्क चिन्ह, देखिए पंक्चुएशन में से एक तरह से चिन्ह भी मानिए, तो सेमी कॉलन का चिन्ह हो गया। फिर उसके बाद आगे जो पढ़ेंगे, तीसरे के बाद चौथा जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो है कॉलन, ठीक है। चौथा टॉपिक क्या है? कॉलन। तो कॉलन का सिंबल कैसे होता है? तो कॉलन का सिंबल कुछ इस प्रकार होता है, ये भी यूज में पढ़ेंगे। फिर कॉलन के बाद आता है पांचवा जो पढ़ने वाले हम लोग, नोट ऑफ इंट्रोगेशन या इंट्रोगेटिव मार्क या इंट्रोगेशन मार्क बोलते हैं इसको, तो इंट्रोगेशन पढ़ेंगे, ठीक है। इंट्रोगेशन यानी कि जो क्वेश्चन मार्क होता है उसको बोलते हैं नोट ऑफ इंट्रोगेशन। ये पांच हो गया। छठा हम लोग पढ़ेंगे एक्सक्लेमेशन मार्क के बारे में पढ़ेंगे। छठा क्या पढ़ेंगे हम लोग? एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखते जाइए और ये पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा, अगर नोट बना रहे होंगे। एक्सक्लेमेशन, सॉरी इसको मुझे मिटाना पड़ेगा, थोड़ा मिसटाइप हो गया है, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा सही स्पेलिंग, आप लोग सही स्पेलिंग लिखिएगा खासतौर पे। चलिए यहाँ पे देखिए एक्सक्लेमेशन का मैं नोट कर रहा हूँ, इसको मिटा दूँ पूरा रबड़। तो चलिए देखिए छठा जो हम लोग पढ़ेंगे एक्सक्लेमेशन मार्क के बारे में पढ़ेंगे। Exclamation, M A T I O N, exclamation. Exclamation mark भी ध्यान, सारे मार्क आप लोग ध्यान देंगे क्योंकि फुल स्टॉप कैसे बनेगा। तो अभी छह चीज़ें मैं बताया, उसके अलावा आप लोग को पढ़ना है सातवां डैश के बारे में पढ़ेंगे। डैश उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन डैश के बारे में पढ़ लेंगे। फिर आगे हम लोग इन्वर्टर, इन्वर्टेड कामा देख लेंगे। चलिए इन्वर्टेड कामा भी लिख दिए आठवें। आठवां जो आप लोगों को पढ़ना है, आठवां इन्वर्टेड कामा। इन्वर्टेड कामा कैसे बनता है इन्वर्टेड कामा, तो वो भी मैं आप लोगों को सारा सिंबल आप लोग ध्यान में रखेंगे। जो इन्वर्टेड कामा है कुछ इस प्रकार डबल इन्वर्टेड कामा बनता है, सिंगल इन्वर्टेड कामा बनता है। ये सिंगल इन्वर्टेड है, ऊपर वाला डबल इन्वर्टेड कामा है दोनों तरफ, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे नौवां जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं नाइन नंबर का, वो है एपोस्ट्राफी। एपोस्ट्राफी, ठीक है। एपोस्ट्राफी का सिंबल कैसे बनेगा, तो एपोस्ट्राफी का सिंबल कुछ इस प्रकार एक सिंगल लाइन के द्वारा बनाया जाता है, एपोस्ट्राफी ऐसे है कुछ, ठीक है। तो ये एपोस्ट्राफी है, ठीक है। तो इतना हम लोग पढ़ेंगे, इतना आप लोग नोट कर लिए होंगे। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक आ रहा है वो है, वो पहला टॉपिक जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है फुल स्टॉप। क्या है? Full stop. चलिए यहाँ पे मैं फुल स्टॉप लिख दूँ एक जगह, फिर हम लोग पढ़ेंगे फुल स्टॉप। क्या पढ़ने वाले हैं आप लोग? Full stop. तो ऑलरेडी आपने फुल स्टॉप का सिंबल देख ही लिया, फुल स्टॉप।
ठीक है, कैसे बनता है? तो फुल स्टॉप कुछ इस प्रकार बनता है ना, एक बिंदु की तरह। कहाँ बनता है तो वो भी देखेंगे। कोई भी सेंटेंस हो, ठीक है, उसके लास्ट में हम लोग क्या लगाते हैं, फुल स्टॉप लगाते हैं। और ये अफर्मेटिव में निगेटिव अगर सेंटेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो उसमें हम लोग कहाँ लास्ट में जो इस्तेमाल करते हैं वो हमारा फुल स्टॉप ही होता है। ठीक है, तो मैं आपको बताया कहाँ पे आप लोगों को फुल स्टॉप लगाना है, तो वाक्य के अंत में। ठीक है, यहाँ पे मैं पहला लिख दिया वाक्य के अंत में। ठीक है, वाक्य के अंत में हम लोग क्या लगाएंगे, फुल स्टॉप लगाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक एक उदाहरण भी बताता जाऊंगा। जैसे सिट हेयर, मैं बोला सिट हेयर, यहाँ बैठो, तो सिट हेयर वाक्य तो खत्म हो गया, लेकिन यहाँ पे हम लोग फुल स्टॉप लगा देंगे, ये एक हो, हो गया। दूसरा, the cow is grazing in the field, यानी कि गाय क्या कर रही है, चर रही है, तो फील्ड के बाद लगा देंगे। तो ये सब चीज़ें वाक्य के अंत में हम लोग क्या करेंगे, फुल स्टॉप लगाएंगे। दूसरा फुल स्टॉप कहाँ लगाते हैं वो भी हम देखेंगे। दूसरा जो फुल स्टॉप लगाया जाता है यहाँ पे, मैं दूसरा नोट कर रहा हूँ, ये भी आप लोग जितने भी इंपॉर्टेंट है, ए ऊपर किया हूँ तो इसको बी कर दे रहा हूँ। देखिए, संक्षिप्त रूप वाले शब्द के अंत में फुल स्टॉप लगाते हैं। कोई भी संक्षिप्त रूप है, संक्षिप्त रूप आप लोगों को अभी समझा रहा हूँ। संक्षिप्त रूप के शब्दों के अंत में संक्षिप्त रूप, जैसे संक्षिप्त रूप का मतलब है, जैसे मैं यहाँ पे एम ए लिया, आपने एम ए कर लिया तो एम ए साइड में लिखा जाता है, तो उसके अंत में क्या लगाते हैं, फुल स्टॉप लगाते हैं। ऐसे ही अगर आ, ऐसे ही अगर कोई अन्य चीज़ आया, जैसे एम ए हो गया, चाहे आप लोग का अभी तो एम एल ए वगैरह का एम एल ए वगैरह लिखते हैं, एम एल ए है, तो इसके संक्षिप्त रूप में लिखे हुए हैं ना, तो इसके अंत में हम लोग क्या लगाएंगे, फुल स्टॉप लगाएंगे। ऐसे ही कोई पी एच डी किया है तो पी एच और डी लिखता है, तो इसके लास्ट में लगाते हैं। ठीक है, तो ये समझ में आ, आपको आ रहा होगा। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें और भी चीज़ें ध्यान रखना है जो कि इंपॉर्टेंट होता है। संक्षिप्त आप नाम, आप कोई भी नाम है किसी का शॉर्टकट नाम लिखते हैं, जैसे ए ए के शर्मा लिखते हैं, जैसे मान लीजिए कि मेरा ही नाम ए के शर्मा है तो ए के शर्मा हो जाएगा। ये क्या हो गया, तो अब ए के यानी कि अभय कुमार शर्मा, तो ए के साठ में लिख दिया, तो इसके लास्ट मतलब जो है ए के बाद और के के बाद मैं क्या लगाऊंगा, फुल स्टॉप लगाऊंगा। लेकिन एक चीज़ अपवाद है, ये ध्यान रखेंगे, जैसे मिस्टर हम लोग लिखते हैं तो मिस्टर और मिसेज जब लिखते हैं तो मिस्टर और मिसेज जब लिखते हैं तो इसके लास्ट में हम लोग फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये गलत हो जाएगा। अगर मिस्टर और मिसेज में हम लोग फुल स्टॉप लगाएंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि मिस्टर और मिसेज ही अपने आप में ही क्या है, फुल स्पेलिंग रखता है। इसलिए इसके अंत में मिस्टर और मिसेज के अंत में हम लोग संक्षिप्त रूप में लिखते हुए भी इसके आगे हम लोग क्या नहीं लगाएंगे, फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे। तो आपने आ, क्या पढ़ा, फुल स्टॉप के बारे में अच्छे से पढ़ लिया। दूसरा हमारा जो टॉपिक स्टार्ट होता है वो है कामा के बारे में। कामा, सी ओ कामा, ठीक है।
कामा का सिंबल आप लोग जान ही रहे हैं, कुछ इस प्रकार होता है। तो ये भी पंक्चुएशन का सबसे महत्वपूर्ण है। देखिए पंक्चुएशन पढ़ते क्यों हैं, तो मैं यहाँ पे दो सेंटेंस, एक ही सेंटेंस लिख रहा हूँ, रोको रोको, राइटिंग पे मत जाना, राइटिंग थोड़ा लिखने की आदत नहीं है इस पे, रोको मत जाने दो, ये मैंने सेंटेंस लिखा, ठीक है, जाने दो, ये सेंटेंस लिखा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से अगर मैं कामा का इस्तेमाल, रोको में दो सेंटेंस लिखा हूँ, वही सेम ऊपर वाला भी यहीं पे मैं लिख ले रहा हूँ, रोको मत जाने दो, दो सेंटेंस लिखा। अब देखिए पंक्चुएशन का यूज से ही हम लोगों का वाक्य के वाक्य के जो अर्थ हैं वो बदल जाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे रोको और कामा लगा दिया, यहाँ पे रोको मत जाने दो पहला वाले में, तो रोको मत जाने दो यानी कि कोई है मेरे पास, उसको मैं क्या बोल रहा हूँ, रोको मत जाने दो, ठीक है, ये हो गया। अगर यही चीज़ कामा में यहाँ पे लगा दूँ, रोको मत, दूसरा वाले में रोको मत के बाद अगर कामा लगा दूं जाने दो, तो देखिए यहाँ पे दोनों सेंटेंस एक ही है, रोको मत जाने दो एक ही वर्ड से लिखा है, लेकिन दोनों में अंतर हो जा रहा है। एक में बोला जा रहा है रोको मत जाने दो, दूसरा बोला जा रहा है रोको मत जाने दो, यानी कि जाने के लिए बोला जा रहा है, तो दोनों में अंतर हो गया। तो कामा का इस्तेमाल इतना इतना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए पंक्चुएशन, ठीक है। तो अब कामा के विशेष यूज आप लोग समझ लिए, लेकिन अब कामा यूज होता क्या है, तो पंक्चुएशन का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो है कामा होता है। कामा को हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी में विराम चिन्ह, अल्प विराम चिन्ह भी बोला जाता है। अल्प विराम उचित स्थान पे न लगाए जाएं तो वाक्य अर्थ पे प्रभाव डालता है ये, तो प्रभाव डाल ही रहा है, देख भी लिया आपने कैसे प्रभाव डाला। अब देखिए कामा का इस्तेमाल बहुत विस्तृत है, कई जगहों पे हम लोग कामा का इस्तेमाल करते हैं, कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं वो एक एक चीज़ में हम डिटेल से यहाँ पे बताते जा रहे हैं। पहला जो है यहाँ पे पहला पहला नोट करेंगे आप लोग, तो देखिए कामा का पहला यूज हम लोग कहाँ करेंगे, तो शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट पॉज में करेंगे। शॉर्टेस्ट पॉज यानी कि जहाँ पे थोड़े समय के लिए रुकना हो वहाँ पे हम लोग कामा का प्रयोग करेंगे। जैसे जहाँ कम रुकना हो वहाँ पे शॉर्टेस्ट पॉज यानी कि कामा लगाएंगे। और शब्दों की सीरीज को अलग-अलग करने के लिए भी हम लोग कामा का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए मैं एक सेंटेंस लिख रहा हूँ यहाँ पे, जैसे एक सेंटेंस है he wrote his exercise, he wrote his exercise neatly, neatly, neatly के बाद हम कामा लगा देंगे, neatly quickly, quickly and neatly quickly and correctly, करेक्टली, ठीक है, यहाँ पे मिटा दूँ, करेक्टली स्पेलिंग थोड़ा देखिए, C O R double correctly, ठीक है। तो यहाँ पे नीटली हो गया और क्विकली के बीच में हम लोग शॉर्ट रुकना है, यानी कि उसने एक एक्सरसाइज लिखा, कैसा, साफ, जल्दी से और सही सही, ठीक है। तो नीटली, क्विकली, ये सब क्या है, ये एक एडवर्ब है, ठीक है, एडजेक्टिव है। तो ये भी नीटली एडजेक्टिव है, क्विकली भी एडजेक्टिव है, करेक्टली भी एडजेक्टिव। तो दो पास पास, चाहे नाउन नाउन हो, प्रोनाउन प्रोनाउन हो, एडजेक्टिव एडजेक्टिव है, एडवर्ब एडवर्ब हो, एक ही तरह के हो, तो दो लगातार आएंगे, उनके बीच में हम लोग कामा का इस्तेमाल कर लेंगे। ये पहला है शॉर्टेस्ट पॉज, मतलब, थोड़े समय के लिए रुकने के लिए। अब दूसरा देखिए, दूसरा यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे, पेज में दूसरा ले लूँ, चलिए यहाँ पे देखिए दूसरा जो है, यहाँ पे दूसरा हम लोग कहाँ रखेंगे, बी, बी ऑप्शन में देखिए कामा दूसरा कहाँ लगाएंगे, तो यहाँ पे याद ध्यान रखिएगा ऊपर वाले में हम लोग जो है एंड के आ, एंड के आगे या पीछे कहीं भी हम लोग कामा नहीं लगाएंगे। एंड क्या है, एक कंजक्शन का काम खुद ही करता है, ये थोड़ा आप लोग ध्यान दिए रहेंगे, ठीक है। तो अब बी यानी कि दूसरा हम लोग कहाँ इस्तेमाल करेंगे, कामा का प्रयोग, तो नॉमिनेटिव ऑफ एड्रेस के नाउन के पहले या बाद में हम लोग करेंगे। तो नाउन के, नाउन के पहले या बाद में, कैसे पहले या बाद में, नाउन क्या होता है, जो किसी के नाम वगैरह है, noun is the naming word. तो देखिए यहाँ पे नॉमिनेटिव ऑफ एड्रेस में नाउन के पहले या बाद में, जैसे यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कार्तिक, कार्तिक, ठीक है, कार्तिक के बाद हम क्या लगा देंगे, कामा लगा देंगे, कार्तिक कामा हो गया। क्या बोला जा रहा है, वॉक केयरफुली, कार्तिक से क्या बोल रहे हैं, वॉक केयरफुली, यानी कि सावधानी से चलो, वॉक केयरफुली, ठीक है। तो ये यहाँ पे हम लोग नाउन के बाद लगा दिया। ऐसे ही जैसे अब देखिए नाउन के पहले भी बोला हूँ, ये तो नाउन के बाद लगा है, पहला केस बन गया। दूसरा केस कैसे बनेगा, जैसे मैं बोलूँ स्टैंड अप, क्लास में गया और लड़कों से बोला स्टैंड अप, खड़ा हो जाओ, और स्टैंड अप मान लीजिए क्लास में है, किसी एक लड़कों को हमें खड़ा करना है तो उसका नाम लूँगा स्टैंड अप वरुण, यानी कि वरुण को खड़ा कराने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। और लास्ट में क्या लगा देते हैं, फुल स्टॉप लगा देते हैं। इसकी बात को ध्यान, तो कामा कहाँ इस्तेमाल हुआ, देखिए एक में नाउन के बाद इस्तेमाल किया हूँ और दूसरा में ये नाउन है उससे पहले हम लोग कामा का इस्तेमाल किए, तो ये भी याद रखेंगे। चलिए तीसरा पे चलते हैं, बी के बाद सी नियम, देखिए सी वाला यहाँ पे मैं सी नोट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे सी में नोमिनेटिव एब्सोल्यूट फ्रेज के बाद, ठीक है। चलिए इसको छोड़िए, अगला देखिए यहाँ पे case in apposition, case in एपोजिशन के रूप में हम लोग कामा का इस्तेमाल करेंगे। केस इन एपोजिशन के रूप में जो रहेगा के बाद में, केस इन एपोजिशन के बाद में हम लोग क्या करेंगे, कामा का इस्तेमाल करेंगे। तो केस इन एपोजिशन होता क्या है, देखिए केस इन ओपोजिशन जैसे सौरभ गांगुली है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सौरभ, सौरभ गांगुली, सौरभ गांगुली, ठीक है, कामा, और बोल रहा हूँ आवर कैप्टन। सौरभ गांगुली क्या है, आवर कैप्टन है, हमारे कैप्टन है सौरभ गांगुली आवर कैप्टन, ठीक, आवर कैप्टन। उसके बाद कामा लगा दिया, तो सौरभ गांगुली कामा लगा दिया, आवर कैप्टन फिर कामा लगा दिया, Sourav Ganguly our captain is a good batsman, is a goods batsman. तो यहाँ पे ध्यान देंगे our goods batsman, तो सौरव गांगुली जो है हमारे कप्तान है, आवर कैप्टन, उसके बाद इज ए गुड बैट्समैन, और सौरव गांगुली क्या है, एक अच्छे बैट्समैन भी है। तो यहाँ पे दो, देखिए यहाँ पे दो सेंटेंस को मैं जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। Sourav Ganguly our captain, Sourav Ganguly हमारे कैप्टन है, और Sourav Ganguly is a good batsman, यानी कि सौरव गांगुली के बारे में ही दोनों यहाँ पे सेंटेंस बता रहा है। इसी को बोलते हैं केस इन एपोजिशन के बाद में। तो यहाँ पे भी कामा लगा दिया, यहाँ पे भी कामा लगा दिया सी केस में। थर्ड के, फोर्थ केस देखेंगे, फोर्थ केस में यहाँ पे लिख दे रहा हूँ डी, डी ध्यान देंगे, केस इन पोजीशन मैंने बता दिया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो आप लोग जान रहे होंगे इसके डायरेक्ट स्पीच में हम लोग कामा का इस्तेमाल करते हैं। डायरेक्ट स्पीच में हम लोग क्या करते हैं, कामा का इस्तेमाल करते हैं। डायरेक्ट स्पीच में कैसे कामा का इस्तेमाल करते हैं, जैसे देख लीजिए मैं बोला रमेश, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ रमेश शेड, ठीक है। तो शेड के बाद हम लोग क्या लगा लेते हैं, कामा लगाते हैं। आपको पता है ना डायरेक्ट स्पीच में जो है कि हम रमेश सेड के बाद हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब के बाद हमने क्या लगा दिया, कामा लगा दिया। उसके बाद डबल इन्वर्टेड कामा में लिखते हैं हम लोग आई डबल, देखिए रमेश ने क्या किया है, तो रमेश ने कहा I came from Kolkata, I came from Kolkata, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक सेंटेंस लिख दिया आपको, तो ये कहाँ से आ रहा है, रमेश क्या कह रहा है, रमेश कह रहा है कि I went, I came from Calcutta, मैं कहाँ से आ रहा हूँ, कलकत्ता से आ रहा हूँ। तो इसके बीच में रिपोर्टिंग और, और रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के बीच में हम लोग क्या लगाए, कामा लगा दिए। तो कामा का इस्तेमाल डायरेक्ट स्पीच में भी हुआ, तो ये आप लोग देख लिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था इतना ही। अगला जो हम लोग देखेंगे वो है, अगला जो है सेमी कॉलन देख लेते हैं, ठीक है।
अगला जो पंक्चुएशन केस आता है वो है सेमी कॉलन, ठीक है, सेमी कॉलन। वैसे एग्जाम के लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है सेमी कॉलन, आपके लिए इंपॉर्टेंट है फुल स्टॉप, ठीक है, उसके बाद फुल स्टॉप के बाद कामा, फिर आपको एक्सक्लेमेशन मार्क और इंट्रोगेशन मार्क, चार इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पहला मैं क्या बताया, question mark, exclamation mark, full stop और कामा, ये चार आप लोग को अच्छे से समझना है। बाकी सेमी कॉलन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि बहुत कम एग्जाम में पूछे जाता है। तो सेमी कॉलन का सबसे पहले तो सिंबल देखते हैं। सेमी कॉलन का सिंबल कैसे होता है, तो कामा के ऊपर एक बिंदु लगा होता है, उसी को बोलते हैं क्या, सेमी कॉलन, ठीक है। अब सेमी कॉलन का यूज देख लीजिए, तो जहां पे कामा से अधिक पॉज देना हो, कामा में थोड़ा कम समय रुकते थे ना, उससे अधिक, उससे अधिक रुकना है, कामा से अधिक देर तक रुकना हो, उस स्थान पे हम लोग क्या लगाते हैं, सेमी कॉलन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। पूरा रुक जाना है तो फुल स्टॉप, थोड़े कम समय के लिए रुकना है तो हम लोग क्या लगाते हैं, हम लोग आ, कामा का प्रयोग करते हैं। लेकिन कामा से अधिक थोड़ी अधिक देर तक रुकना होगा, उस समय हम लोग क्या करते हैं, सेमी कॉलन का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक सेंटेंस लिख रहा हूँ, जैसे कि एक सेंटेंस है ही वाज, तो देखिए सेमी कॉलन का आपने देखा सिंबल कि कामा के ऊपर एक बिंदु टाइप का होता है, ये क्या होता है, सेमी कॉलन। अब ये मैं एक सेंटेंस लिखा हूँ और मैं बोला हूँ कि ये कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं सेमी कॉलन का, तो कामा से अधिक देर तक रुकना हो तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सेमी कॉलन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये एक कंपाउंड सेंटेंस में भी इस्तेमाल होता है। ये एक कंपाउंड सेंटेंस मैंने लिख दिया, ही वाज ए ब्रेव, वह एक क्या है, बहादुर था। लार्ज हार्टेड यानी कि उसकी दिल बहुत बड़ा था, लार्ज हार्टेड मैन, वो उसका दिल क्या था, बहुत बड़ा था। और उसके बाद मैं क्या लगा दिया यहाँ पे, सेमी कॉलन लगा दिया। And so all honoured him, इस वजह से उनको सब क्या करते थे, ऑनर करते थे, सम्मान देते थे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग सेम क्या लगाया, सेमी कॉलन का इस्तेमाल किया, ठीक है। तो ये इस्तेमाल हो गया। अब देखते हैं डैश के बारे में, ठीक है। डैश, अगला जो इस्तेमाल होने वाला है पंक्चुएशन वो है डैश। क्या है, डैश। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डी ए एस एच, आप लोग नोट करते जाइएगा। डैश कैसे दिखाते हैं, कुछ इस प्रकार सिंबल होता है एक लकीर की तरह, ठीक है। अब देखिए कोई भी कोटेशन को लिखने से पहले हम लोग क्या करते हैं, डैश का इस्तेमाल करते हैं। कोई कोटेशन लिखते हैं, कोटेशन, कोई भी कोटेशन लिखने से, कोटेशन क्या होता है, जैसे आप लोग सुने होंगे ना, जैसे कभी रिया कोई वाक्य बोलती है, जैसे दो लोग बात करते हैं तो रिया कुछ कहती है उसको लिखते हैं, तो रिया मयंक से कहती है, तो फिर मयंक का यहाँ पे लिखा जाता है। जैसे कॉमिक्स वगैरह पहले पढ़ते थे तो रिया कहती है, फिर मयंक कहता है, फिर रिया कहती है कुछ, फिर मयंक कहता है, तो ऐसे वो जो सेंटेंस लिखे जाते हैं उसके आगे डैश लगाकर हम लोग लिखते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। कैसे, कभी रिया कोई बात बोली, जैसे रिया बोली व्हाट इज़ योर नेम, तो मयंक बोला माय नेम इज़ मयंक, ठीक है। फिर रिया बोली वेयर डू यू लिव, तो मयंक फिर बोलता है कि आई लिव इन कानपुर। तो ये जो वार्तालाप होती है, बातचीत होती है ना, आप लोग ऐसे किताबों में भी पढ़े होंगे, उसके सामने हम लोग डैश लगाते हैं, ठीक है। तो डैश का इस्तेमाल वहाँ पे होता है। अगला जो प्रयोग होता है इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव मार्क के बारे में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इंट्रोगेटिव मार्क अच्छे से पढ़ेंगे इंट्रोगेटिव मार्क के बारे में। देखिए इंट्रोगेशन मार्क, इंटेरोगेशन, ठीक है, इंट्रोगेशन मार्क यानी कि प्रश्नवाचक चिन्ह, इंट्रोगेशन मार्क यानी कि इसका प्रयोग कहाँ करता है, तो कोई भी वाक्य ऐसा है जिसमें प्रश्न पूछा जा रहा है उसके अंत में हम लोग क्या लगाते हैं, इंट्रोगेशन मार्क लगाते हैं। जैसे व्हाट इज योर नेम में बोला व्हाट इज योर नेम, ठीक है, आपका नाम क्या है। इससे क्या होता है, नाम पूछा जा रहा है, इसके अंत में हम लोग क्वेश्चन मार्क लगा दिए। फिर उसके बाद हु आर यू, आप कौन है, हु आर यू पूछा हमने आप कौन है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, तो इसमें हम लोग इंट्रोगेशन मार्क लगाते हैं। कभी कभी इंट्रोगेशन मार्क देखिए, कभी कभी ऐसा सेंटेंस देता है कि किसी भी मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब अगर पहले हो, जैसे are you, are you happy, मैं पूछा क्या आप खुश हैं, तो कभी-कभी ऐसे ही इसमें भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो ऐसे में हम लोग क्या करेंगे, इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव मार्क का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। फिर अगला देखेंगे, अगला है एक्सक्लेमेशन मार्क। एक्सक्लेमेशन मार्क का प्रयोग कहाँ करते हैं वो देखिए, यहाँ पे मैं एक्सक्लेमेशन मार्क नोट कर दे रहा हूँ, एक्सक्ले एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है। एक्सक्लेमेशन मार्क का सिंबल कैसे होता है, तो आप लोग पहचान ही रहे हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क का सिंबल ऐसे होता है जहाँ पे हमें आश्चर्य दिखाना है, जहाँ पे हमें शाबाशी देना है, जहाँ पे हमें शोक व्यक्त करना है, वहाँ पे हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क का प्रयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा, एलास कोई वर्ड है, तो एलास के बाद हम लोग हमेशा क्या लिखते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क लगाते हैं। एलास द ओल्ड मैन, वो the old man is dead, यहाँ पे दुख क्या किया जा रहा है, दुख प्रकट किया जा रहा है, तो यहाँ पे एलास के बाद दुख प्रकट किया जा रहा है, इस वजह से एक्सक्लेमेशन मार्क लगाया जाता है। अगला अगर देखेंगे लॉन्ग लिव इंडियन रिपब्लिक, अगर मैं लिखूं long live Indian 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 republic, तो ये क्या है, रिपब्लिक। यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि मैं यहाँ पे किसी को बधाई दे रहा हूँ कि हमारा इंडिया रिपब्लिक है, ये लॉन्ग लिव रहे, यानी कि हमेशा हमेशा रहे, तो यहाँ पे हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, एक्सक्लेमेशन मार्क का प्रयोग करेंगे। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे बोल दूँ how was the how the weather, how the weather, how the weather was. जैसे मैं घूमने गया था तो मैं बोला, आश्चर्य से बोल रहा हूँ कि हाउ द वेदर वाज, वहाँ पे मौसम कैसा था। तो ये क्या है, एक आश्चर्य प्रकट कर रहा हूँ। तो यहाँ आपको एक्सक्लेमेशन मार्क का पता चल गया होगा कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। दुख प्रकट करना हो, खुशी जाहिर करना हो तो हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क का प्रयोग करते हैं, या कोई भी खुशी जाहिर जाहिर करना हो तो वहाँ पे हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क प्रयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप क्रिकेट खेल रहे हैं तो आप क्या बोलते हैं, hurrah I won the match, hurrah hurrah के बाद exclamation mark I won the match. ये क्या है, यहाँ पे मैच आपने जीत लिया तो आप क्या करते हैं, हुर्रा चिल्लाने लगते हैं। तो उस समय भी हम लोग क्या करते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क का प्रयोग करते हैं। अब नेक्स्ट अगला जो बच रहा है वो है इन्वर्टेड कामा, ठीक है। अगला जो बच रहा है इन्वर्टेड कामा, ठीक है, यहाँ पे मैं नोट कर लूँ। अब है नेक्स्ट इन्वर्टेड कामा, ठीक है। अब देख लीजिए इन्वर्टेड कामा का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं। इन्वर्टेड कामा का सिंबल क्या होता है, तो सबसे पहले तो सिंबल आपको आनी चाहिए, कुछ इस प्रकार सिंबल होता है, डबल इन्वर्टेड कामा और सिंगल इन्वर्टेड कामा दोनों होता है। अब इसका इस्तेमाल करना देख लीजिए कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं डबल इन्वर्टेड कामा और सिंगल इन्वर्टेड कामा का। तो देखिए इन्वर्टेड कामा का प्रयोग किसी कही हुई बात को ज्यों के त्यों रखने के लिए करते हैं। जैसे अभी हमने आप लोगों को पिछले बताया था किसी के डायरेक्ट स्पीच के बारे में, अभी मैं बताया हूँ आप लोग कामा में। जैसे कोई, कोई कुछ कैसे भी बोल रहा है, जैसे बोल रहा है ना उसी की बात सेम टू सेम लिख देते हैं, उसी को बोला जाता है डायरेक्ट स्पीच। तो डायरेक्ट स्पीच में किसी की कही हुई बात को ज्यों को त्यों रख देते हैं उसी को क्या बोलते हैं, डायरेक्ट स्पीच में। तो इन्वर्टेड कामा का इस इस्तेमाल कहाँ करते हैं हम लोग, डायरेक्ट स्पीच में करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक सेंटेंस लिखूँ, he said, उसने कहा, उसने क्या कहा, अब जो भी कहा वो उसी के बात को हम लोग ज्यों को त्यों रख देंगे, उसी को इन्वर्टेड कामा के अंदर रखेंगे। जैसे he said, वह कहा, I shall go to Delhi, I shall go to Delhi tomorrow, Delhi tomorrow, यहाँ पे मैं टुमारो लिख दे रहा हूँ, ठीक है, साइड में यहीं पे रहने दे रहा हूँ, यहाँ पे टुमारो लिखकर डबल इन्वर्टेड कामा में बंद कर दूंगा। तो किसी की कही हुई बात ज्यों का त्यों उतारते हैं तो उसे डायरेक्ट स्पीच कहते हैं, और डायरेक्ट स्पीच में उसकी बातों को कहते हैं inverted comma, double inverted comma के या के अंदर ये बातें कह देते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, डबल इन्वर्टेड कामा या सिंगल इन्वर्टेड कामा आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारी टॉपिक होती है और वो लास्ट टॉपिक है पंक्चुएशन का, वो है एपोस्ट्रॉफी, ठीक है। एपोस्ट्रॉफी, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, एपोस्ट्रॉफी। इसका सिंबल कैसा होता है एपोस्ट्रॉफी का, तो आप लोगों को मैं पहले भी बता दिया था, एपोस्ट्रॉफी का सिंबल एक ऊपर लगाया जाता है। कामा ना समझिएगा, कामा देखिए, कामा जो होता है वो वाक्य के जब ख़त्म होता है उसी के नीचे होता है, जबकि ऊपर ये चीज़ लगाया जाता है एपोस्ट्रॉफी। जैसे मैं आप लोगों को समझ, समझाने के लिए यहाँ पे लिखूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे किसी लेटर, लेटर को ओमिशन को शो करने के लिए कोई पहला केस बनता है एपोस्ट्रॉफी का, ओमिशन को शो करने के लिए। ओमिशन, ओमिशन को शो करने के लिए मतलब जैसे मैं पूरा पूरा कोई चीज़ लिखता हूँ do not, ठीक है, तो do not को इस जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, डोंट लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये शॉर्ट में, और यहाँ पे हम लोग क्या एपोस्ट्रॉफी का इस्तेमाल कर लेते हैं। ऐसे ही देख लीजिए डोंट हो गया, फिर अल, अलग में एक और वाक्य लिख दूं, can not लिखते हैं ना, can not, पूरा पूरा लिखने के वो, वो, ये जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, कैंट लिख सकते हैं, कैंट के ऊपर एपोस्ट्रॉफी लगा दे सकते हैं। ऐसे ही वुड not है, अगर हम लोग वुड not पूरा लिखते हैं तो वुड not के जगह देख लीजिए कैसा लिखते हैं। वुड not को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो वुड not को हम शॉर्ट में लिख सकते हैं। यहाँ पे शॉर्ट में देखिए ध्यान से, शॉर्ट में एक मिनट, यहाँ पे हम लोग कुछ इस प्रकार वुड not लिख देते हैं। और आगे देखेंगे, देखिए सारे इंपॉर्टेंट मैं बता दे रहा हूँ एपोस्ट्रॉफी, इसके अलावा भी और जगह इस्तेमाल होती हैं, सिर्फ इसी के लिए नहीं। ऐसे I have, I have लिखा मैं, तो I have को शॉर्ट फॉर्म में एपोस्ट्रॉफी लगाकर लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो आई लिखेंगे और एपोस्ट्रॉफी और वी ई लिख देते हैं, तो I have इसको पढ़ा जाता है। ऐसे ही शैल not है, अगर वुड not है, शैल not है, शैल not, अगर इसको शॉर्ट में लिखना है शैल not को, तो एपोस्ट्रॉफी से कैसे लिखेंगे, S H A N T, shall not, इसको एपोस्ट्रॉफी यहाँ पे दे देंगे। तो एपोस्ट्रॉफी का यूज आप लोगों को पता चल गया होगा, ठीक है। उसके अलावा बहुत से जैसे हैं, जैसे कि यहाँ पे अधिकार जताने वाली चीज़ों के लिए भी हम लोग एपोस्ट्रॉफी इस्तेमाल करते हैं। दूसरा केस बी, कोई भी संबंध जताना हो, संबंध जताने के लिए, कोई भी संबंध, संबंध ज्ञात करने के लिए, ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, एपोस्ट्रॉफी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लीजिए कि राम, ये किताब जो है मेरे पास एक किताब है, वो राम का बुक है, तो क्या लिखते हैं, राम्स बुक, यानी कि राम्स एपोस्ट्रॉफी एस लगा दिया तो वो क्या हो गया, किसका किताब होगी, तो ये किताब होगी किसकी, राम की, राम की किताब, राम्स बुक। ऐसे ही कृष्णा डॉल, मैं यहाँ पे लिखूं कृष्णा, कृष्णा डॉल्स, कृष्णाज डॉल्स, एपोस्ट्राफी लगाकर एस लगा दिया तो ये क्या हो गया, कृष्णा की गुड़िया हो गई। ऐसे ही मान लीजिए कि मैं कुछ और लिख लिख दिया यहाँ पे, गर्ल्स कॉलेज में लिख दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर मैं बोलूँ ये जो कॉलेज देख रहे हैं गर्ल्स कॉलेज है, तो यहाँ पे गर्ल्स और यहाँ पे एपोस्ट्राफी लगा दिया, उसके बाद कॉलेज लगा दिया, तो इसका मतलब क्या हो गया, संबंध बता रहा है कि ये जो कॉलेज है किसका है, गर्ल्स कॉलेज है, यानी कि लड़कियों का कॉलेज है। ऐसे ही एक और एग्जाम्पल मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूं, जैसे मैं बोल दूं मोहन, मोहन्स, मोहन्स, एपोस्ट्राफी लगाना जरूरी है, मोहन्स हाउस लिख दूं तो ये किसका हो जाएगा, मोहन का घर हो जाएगा। देखिए दोनों में अंतर हो जाता है। अगर मैं सिंपल ऐसे लिख देता मोहन्स हाउस तो ये गड़बड़ है, ठीक है। यहाँ पे प्लूरल फॉर्म बनाने के इस्तेमाल कर रहा है ना, एपोस्ट्राफी नहीं लगा है, और मोहन ऑलरेडी सिंगुलर है तो हम लोग एस तो लगा ही नहीं सकते, इसलिए वजह से एपोस्ट्राफी का यूज आप लोग को समझ में आ गया होगा। तीसरा अगला देखेंगे एपोस्ट्राफी का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, तो कोई भी नंबर लेटर है ना उसके लिए हम लोग प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं एपोस्ट्राफी का। कोई भी यहाँ पे मैं अगला जो पॉइंट है यहाँ पे कोई भी लेटर है, कोई भी लेटर है या कोई फिगर्स हैं या कोई फिगर्स हैं, मैं यहाँ पे कोई फिगर लिख ले रहा हूँ, फिगर है, उसको प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एपोस्ट्राफी का इस्तेमाल करते हैं। कोई लेटर या फिगर का प्लूरल बनाने के लिए क्या करते हैं हम लोग, एपोस्ट्राफी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे देख लीजिए ऐड टू फाइव्स एंड यहाँ पे मैं एक सेंटेंस लिखी हूँ, ऐड टू फाइव्स, यानी कि कितनी बार फाइव्स ऐड करना है, ऐड टू फाइव्स यानी कि दो बार पाँच ऐड करना है। एंड यहाँ पे लिख दूँ फोर टूज, तो टूज की जगह यहाँ पे एपोस्ट्राफी टू लगा कर एपोस्ट्राफी लगा कर एस लगा दिया। यानी कहने का मतलब क्या है, ऐड टू फाइव्स यानी कि फाइव्स का मतलब पाँच जो है दो बार ऐड करना है, और फोर टूज यानी कि दो कितनी बार, चार बार ऐड करना है, ये कहने का अर्थ हुआ। तो एपोस्ट्राफी का यूज भी आपने सीख लिया। इस प्रकार आपने पढ़ा क्या, जो जो चीज़ें आपने पढ़ा मैं वो एक बार क्लियर कर दूं। आपने पढ़ा क्या, देखिए आपने पंक्चुएशन से रिलेटेड सारी चीज़ें पढ़ ली आपने, एक मिनट, आपने क्या क्या पढ़ा, तो आपने फुल स्टॉप अच्छे से पढ़ लिया, कामा आपने पढ़ लिया, सेमी कॉलन पढ़ लिया, कॉलन पढ़ लिया, ठीक है। और उसके बाद इंट्रोगेशन, इंट्रोगेशन आपने पढ़ लिया, इंट्रोगेशन यानी कि प्रश्नवाचक चिन्ह, इंट्रोगेशन आपने पढ़ लिया। उसके बाद आपने एक्सक्लेमेशन मार्क पढ़ लिया, डैश पढ़ लिया, इन्वर्टेड कामा पढ़ लिया, इसके बाद एपोस्ट्राफी पढ़ लिया, ठीक है। तो ये आपके पंक्चुएशन से जो भी क्वेश्चन बनने थे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ थी आपको बता दिया। अगला जो हमारी क्लास होगी वो आगे की क्लास होगी, जैसे कि मैं यहाँ पे अगला जो हमारा क्लास होगा वो एक वचन तथा बहुवचन जो आपके एग्जाम के सिलेबस के अकॉर्डिंग वो होने वाला है। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि अगला वीडियो आप लोगों की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी तैयारी अच्छे से हो पाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद साथियों।